हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya Jobner Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का क्रॉप्स की दुनिया में। यह है एग्रोनॉमिकल क्रॉप्स, और एग्रोनॉमिकल क्रॉप्स में भी आज हम लोग पढ़ेंगे मक्का ए बाई टक टक मक्का ए बाई मेज की स्टडी करने वाले हैं, मक्का को पढ़ने वाले हैं। सभी को नमस्कार, सभी को वेरी गुड आफ्टरनून, सभी को सत श्री अकाल, सभी को सब्बा खैर, सभी को जय Rajdhani। Welcome to all of you in the maize maize maize. Let's start without wasting a moment. शुरू कर देते हैं भाई। यह है कुमारी मक्का देवी, बोले तो मेज, और मक्का बॉटनिकल नेम जिया मेज। लेकिन उससे पहले आपको मिलाएंगे पूरी मक्का की दुनिया से। कैसी होती है मक्का, कैसा होता है उसका फूल, कैसा होता है उसका पेड़, कैसी होती है उसकी पत्तियां, कैसे उसमें टेसल आता है, सारे के सारे चीजें आपके बीच है। तो ये है मक्का, और इसका बॉटनिकल नेम है जिया मेज, जिया मेज, मक्का जिया मेज। हो गया भाई, सबको आता है, मुझे पता, टाइम खराब नहीं करना। फैमिली है पोएसी या ग्रेमिनी, ग्रेमिनी या पोएसी। फ्लावर्स भैया दो होते हैं, नर अलग होता है, मादा अलग होता है। और नर को बोलते हैं, नर फ्लावर को बोलते हैं टेसल, मादा फ्लावर को बोलते हैं सिल्क। तो नर पुष्प कहलाता ही टेसल कहलाता है भाई, टेसल टेसल टेसल। देखते जाओ भाई, फैमिली, ये आपका नाम बॉटनिकल नेम हो गया जिया मेज, फैमिली होगी ग्रेमिनी या पोएसी। और इन्फ्लोरेंस या पुष्पक्रम कहलाता है टेसल, नर वाला सिल्क, मादा वाला। क्लियर हो गया भाई, सारे याद होंगे आपको। नर पुष्प कहलाता है टेसल कह दो, टसल कह दो, sometime you can say tussle, tassel, या टेसल तो है ही। मादा को बोलेंगे सिल्क, सिल्क, सिल्क। तो दो प्रकार के फूल आते हैं तेरी मक्का के पेड़ में, मक्का के पौधे में। नर कहलाता है टसल, मादा कहलाता है सिल्क। इसके बाद में इसकी, इसका जो फ्रूट टाइप है वो होता है कैरियोप्सिस। मक्का ए मारी, कैरियोप्सिस होता है इसका फल, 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 फल का प्रकार कैरियोप्सिस। ग्रेमिनी में कैरियोप्सिस ही होते हैं। आइए सीधा ले चलते कहां से जन्मी है मक्का। मुझे लग रहा है सारा क्लियर हो गया। नाम जिया मेज, फैमिली ग्रेमिनी या पोएसी, पोएसी कह दो ग्रेमिनी कह दो, एक ही बात है। फ्लो, ये जो इन्फ्लोरेंस है, व्हाट इज इन्फ्लोरेंस भैया? पुष्पों का जो ग्रुप होता है, पुष्पक्रम किसे कहते हैं? पुष्पों के समूह को, पुष्पों का समूह कहलाता है पुष्पक्रम।
पुष्पों का जो समूह होता है, ग्रुप होता है, वो बेटा पुष्पक्रम कहलाता है। तो टेसल नर पुष्प हो गया, सिल्क मादा पुष्प हो गया, और फल का प्रकार फ्रूट टाइप हो गया केरियोप्सिस। तो मुझे लग रहा है यहां तक तो सबका क्लियर हो गया। सीधा ले चलता हूं, जन्मी कहां है तेरी मक्का? तो फिर से आपके बीच में एक मक्का है, मक्का का उत्पत्ति स्थल है वो है मध्य अमेरिका मेक्सिको। मध्य अमेरिका मेक्सिको आपकी नहीं है मक्का, भारत की मक्का नहीं है, ये लाई गई है मध्य अमेरिका कह दो चाहे मेक्सिको कह दो, मध्य अमेरिका में ही आता है मेक्सिको कंट्री, जो अमेरिका है ना मध्य वाला, उसके अंदर ही आता है मेक्सिको देश। तो मध्य बहुत इंपॉर्टेंट है, मक्का का उत्पत्ति स्थल बहुत इंपॉर्टेंट है। मक्का को सोलहवीं शताब्दी में, एक्चुअली भारत की नहीं है मक्का, सोलहवीं शताब्दी में जब पुर्तगाली आए थे, पुर्तगाली आए तो अपने साथ मक्का लेके आए, आलू लेके आए, टमाटर लेके आए, मिर्च लेके आए, मूंगफली लेके आए, तो उसी में मक्का भी उनके साथ ही आ गई थी भाई। तो भारत की नहीं है ये, ये अमेरिका से आई हुई मक्का है, मेक्सिको से आई हुई मक्का है। क्रोमोसोम नंबर ट्वेन बराबर ट्वेंटी, गुणसूत्र संख्या मक्का की होती है ट्वेन बराबर बीस, ट्वेन बराबर टू एक्स बराबर बीस कह दो। तना जो होता है उसको कहते हैं कल्म प्रकार का, culm type of stem is here. Gramineae के जो तने होते हैं ना भैया, वो कल्म प्रकार के होते हैं। मतलब कभी आप ना गेहूं का किसी का तना देखोगे तो बीच में से ना खोखला टाइप में से होता है, पेन की तरह खोखला होता है, है ना बेटा। इस तरह के जो तने होते हैं ना स्टेम्स ग्रेमिनी कुल में, उनको कहा जाता है कल्म कल्म कल्म। उसके बाद है जर्मिनेशन टाइप, ये होता है हाइपोजियल। अंकुरण कैसी प्रकार, किस प्रकार का होता है? हाइपोजियल। हाइपोजियल किसे कहते हैं, एपीजियल किसे कहते हैं, ध्यान देना बेटा। हाइपोजियल, हाइपो मीन्स होता है नीचे, एपी का मतलब होता है ऊपर, एपी, एपी ऊपर हमेशा, एपी हमेशा ऊपर है, राइट है, एपी हमेशा ऊपर होता है, और जो हाइपो होता है ना बेटा वो नीचे होता है, सही है। अब एपी का मतलब ऊपर, अब सुनना देखो, ये मिट्टी है तो बीज का अंकुरण मिट्टी में ही हो, बीज का अंकुरण अगर मिट्टी में ही हो और बीज पत्र अगर बाहर आ जाए तब तो उसको कहते हैं एपीजियल टाइप ऑफ जर्मिनेशन, अंकुरण का प्रकार एपीजियल। और अगर बीज पत्र अंदर ही रहे, जमीन में ही रहे बीज पत्र, है ना, बीज के ऊपर जो बीज पत्र आते हैं ना, बीज के दो बीज पत्र या एक बीज पत्र होता है, इसमें तो एक ही आएगा, तो एक बीज पत्र जो होता है वो अंदर ही रहे और केवल परांकुर बाहर निकले, प्लूम्यूल। भाई दो चीज होती है बीज के, बीज में दो चीज होती है, जैसे ये बीज है तो एक तो होता है जो बेटा जमीन की तरफ जाता है, जिसे जड़ बनती है आगे चल के, इसको बोलते हैं मूलांकुर, मूलांकुर कह दो या रेडिकल कहते हैं इसको। और एक होता है जो ऊपर की ओर जाता है, इसको बोलते हैं प्लूमूल या परांकुर।
या प्लूमूल। ये बहुत गजब कंसेप्ट है दोनों, कि एक बीज के ना जो नीचे की तरफ जड़ बन रही है वो तो कहलाता है रेडिकल, रेडिकल, मूलांकुर, मूलांकुर, रेडिकल, रेडिकल, मूलांकुर, मूलांकुर, और जो ऊपर जाके तना बनाने वाला है, सुट बनाने वाला है, उसको बोलते हैं प्रांकुर या प्लूमूल। तो मूलांकुर, रेडिकल। अब ये जो बीज पत्र है ना, ये बीज पत्र या है ना, अगर ये बाहर निकलता है ना, कभी कभी ये क्या होता है, इस प्रांकुर के साथ बाहर निकलता है ऐसे, और निकल के आगे चल के पहली पत्ती बनाता है। अगर ये बीज पत्र बाहर निकल के पहली पत्ती बना रहा है, पहली पत्ती अगर ये बनाता है ना, तब तो एपीजीएल है। और अगर ये बीज पत्र जमीन के अंदर ही रहता है और केवल प्रांकुर निकलता है, उसको बोलते हैं हाइपोजियल। तो जमीन में रहेगा बीज पत्र कहलाएगा हाइपोजियल, बाहर निकल गया बीज पत्र कहलाएगा एपीजियल। अंकुरण दोनों का ही जमीन में होता है, लेकिन बीज पत्र बाहर आ गया तो एपीजियल, अंदर ही रह गया तो हाइपोजियल। Is it clear? सभी का क्लियर हो गया को भाई? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। मानस प्रताप सिंह जी, बेटा क्लियर नहीं दिख रहा, देख एक बार हो गया बेटा सभी का ये क्लियर होना चाहिए, ऐसे नहीं मैं देख लूंगा परसों देख लूंगा और वो ऐसे नहीं बेटा, परफेक्ट होना चाहिए कि हाँ सर मुझे ना कुछ भी पूछ लो, दिख रहा है? हम्म, हो गया, थोड़ा सा और हल्का देख ले। चलिए बेटा थैंक यू। अब इसके इंस्टीट्यूट के पास चलते हैं। तो इसका एक बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है I I M R, I I M R, Indian Institute of Maize Research, भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान। ये लोकेटेड है लुधियाना में। मक्का ये हमारी लुधियाना में, दिख रहा है? सही है, सही है, लुधियाना। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बेटा, Indian Institute of Maize Research, भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान कितने है भाई? लुधियाना विच है, पंजाब विच है, लुधियाना या पंजाब विच है। कितने बच्चों को याद है पहले से ही, कितने लिखे बेटा, है ना, अच्छा करें। तो Indian Institute of Maize Research, भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान, Ludhiana, Punjab. Is it clear? अभी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, हाँ पीएयू कैंपस में ही है, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का कैंपस है, वहीं पर अंदर ही है। Centre of excellence for maize, ये राजस्थान में आपको पता है अनार का ना बस्सी डिंडोल में बनाया हुआ है। इसी तरह से मक्का वाला ना उदयपुर में है, centre of excellence for maize. भाई उदयपुर में क्यों बनाया है? क्योंकि मक्का होती ही साउथ राजस्थान में ज्यादा है भाई, उदयपुर में होती है, डूंगरपुर में होती है, बांसवाड़ा में होती है, तो उधर ही बना दिया इसका क्या, centre of excellence for maize. Is it clear? चलिए आगे बढ़ जाएंगे बेटा। मैं क्लास एनिमल हस्बेंड्री की लगेगी, बट थोड़ा एक आध दिन का थोड़ा सा बिजी चल रहा है बेटा, इसीलिए मैं क्लासें अभी ले रहा हूं, अभी लगातार क्लासें ले रहा हूं ताकि आपकी पढ़ाई का नुकसान नहीं हो, आप जो है ना सारे कर पाए। केवल एक एनिमल हस्बेंड्री का ही नुकसान हो रहा है, दो दिन का, तो एक आध दिन की बात हो रहा है, उसके बाद मैं उसको एक्स्ट्रा और ले लूंगा बेटा, लंबा ले लूंगा, ठीक है।
बंद कोई सी नहीं होगी बेटा, जो चला दी वो सारी चलेगी। यूएसए में, यूएसए की तो ये बैकबोन है, अमेरिका की एग्रीकल्चर की ये बैकबोन है बेटा। अमेरिका की जो कृषि है उसकी तो इसको बोलते हैं बैकबोन, रीढ़ की हड्डी, मतलब वहां तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अमेरिका में तो मक्का है तो अमेरिका ही मान लो, तो इसको बोलते हैं backbone of USA agriculture. America की कृषि की ये बैकबोन है, अमेरिका की कृषि की ये बैकबोन है मक्का। तो रीढ़ की हड्डी अमेरिका की कृषि की, तो भाई साहब कृषि की रीढ़ है वहां की, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है एग्रीकल्चर में अमेरिका में। तो इसके ना टिलरिंग नहीं होती, ये नॉन टिलरिंग क्रॉप है बेटा। टिलर्स या कल्ले नहीं फोड़ते। कल्ले क्या होते हैं, जो मेन तना होता है ना, उसे छोटे छोटे तने और निकलते ही है ना, जिसको बोलते हैं टिलर्स। तो इसमें टिलर्स नहीं निकलते, ये नॉन टिलरिंग क्रॉप है बेटा, नॉन टिलरिंग क्रॉप है मेज, नॉन टिलरिंग क्रॉप है मेज, इसके कल्ले नहीं फूटते। बहुत अच्छे वाला क्वेश्चन है कि कोई फसल ऐसी बताओ जिसके कल्ले ही नहीं फूटते, तो उसका आंसर आ जाएगा मेज, मेज, मक्का, मक्का, मेज, मेज, मक्का, मक्का। इसके बाद इसको ना, हाँ, ड्रोसोफिला की तरह काम में लेते हैं। मतलब जैसे आपने कभी जेनेटिक्स पढ़ी होगी तो जेनेटिक्स में मक्का पे बहुत प्रयोग किए मेंडल ने। इसके बाद मॉर्गन भाई साहब आते हैं, मतलब इनके सबके अपने पर्सनल जो है ना, पर्सनल झुंझुने हैं जिन पे इन्होंने काम किया है। तो मक्का पे दोबारा सुनना, मेंडल ने मटर पे काम किया, मॉर्गन ने ना ड्रोसोफिला पे काम किया। मॉर्गन ने ड्रोसोफिला एक मक्खी आती है, फल मक्खी कहते हैं उसको, उस पे मॉर्गन ने बहुत आनुवांशिकी प्रयोग किए, बहुत ज्यादा जेनेटिक्स के प्रयोग किए। उसके बाद में कुछ और वैज्ञानिक बेटसन और पुनेट, इन्होंने लेथाइरस ओडोरेटस पे किए, है ना बेटा, लेथाइरस ओडोरेटस जिसको मीठी मटर भी कहते हैं, उसके ऊपर प्रयोग किए। तो सबने अपने अपने ना, किसी ने मक्का पे किए, किसी ने ड्रोसोफिला मक्खी पे किए, किसी ने ना आपकी लेथाइरस ओडोरेटस पे किए। ऐसे ही मक्का पर भी बहुत प्रयोग हुए, जेनेटिक्स के प्रयोग मक्का पर भी बहुत ज्यादा किए गए। इसलिए जेनेटिक्स के प्रयोग मक्का पर करने के कारण इसको अनाज वाली फसलों की, है ना, या फसलों की कह दो, फसलों की ड्रोसोफिला कहा जाता है। भाई उधर देखो आप, उधर ड्रोसोफिला पे प्रयोग हुए, तो भाई जेनेटिक्स में क्या इंपॉर्टेंट होगी वहां पर, ड्रोसोफिला, राइट है। ड्रोसोफिला पर जेनेटिक्स में बहुत प्रयोग हुए, अनुवांशिकी में बहुत प्रयोग हुए। अब इधर मक्का में बहुत प्रयोग हुए, तो उधर ड्रोसोफिला, इधर मक्का, इसका मतलब मक्का ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिला मक्का, मक्का ड्रोसोफिला, ड्रो एनिमल्स में ड्रोसोफिला तो प्लांट्स में मक्का, इसलिए इसको कहने लगे फसलों की ड्रोसोफिला, फसलों की ड्रोसोफिला। देखो आप लिखा है ड्रोसोफिला, इसको फल मक्खी कहते हैं, इस पर जेनेटिक्स में बहुत प्रयोग हुए, अनुवांशिक में खूब काम में लिया गया इसको, और फसलों में मक्का को काम में लिया गया, फसलों में मक्का को काम में लिया गया। बस जंदाड़ को धन देख लो और आज को धन देख लो, इसको फस, मक्का को फसलों की ड्रोसोफिला कहने लगे बेटा। मक्का को क्या कहने लगे? फसलों की ड्रोसोफिला। कौन सी फिला? फसलों की ड्रोसोफिला। ये द्विलिंगी होता है भाई, द्विलिंगी होता है, लेकिन एक ही पौधे पे नर फूल अलग आता है और मादा फूल अलग आता है। नर अलग, जैसे पेन नर है, ये मादा है, आते एक ही पौधे पे है। ये मक्का कभी एक लिंगी नहीं होता है, ध्यान रखना ये। लेकिन फूल अलग अलग आते हैं, नर अलग आएगा, मादा अलग आएगा। ये मादा फूल, ये नर फूल, ये मादा फूल, एक ही पौधे पे दोनों आते हैं। ये कौन? नर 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 नर, मादा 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 मादा, नर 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 नर, मादा मादा मादा। नर को क्या बोलते हैं? टेसल। मादा को क्या बोलते हैं? सिल्क। आते एक पर ही बेटा दोनों, नर फूल और मादा फूल एक ही पौधे पे आते हैं, इसलिए मक्का होता है द्विलिंगी या मोनोसियस। द्विलिंगी को अंग्रेजी में मोनोसियस कहते हैं, ये भी मैं समझा चुका हूं बहुत बार। अगर फिर भी किसी को लगता है कि सर मुझे ये समझ में नहीं आया था या मैंने क्लास नहीं ली, तो मैं अगेन समझा दूंगा द्विलिंगी को मोनोसियस क्यों कहते हैं। चलिए मैं समझा देता हूं, समझा क्या दूंगा बता ही देता हूं। द्विलिंगी को मोनोसियस इसलिए कहते हैं बेटा क्योंकि मोनो का मतलब होता है एक, मोनो बराबर एक, अंग्रेजी में कहते हैं मोनोसियस, हिंदी में कहते हैं द्विलिंगी। मोनो बराबर एक, इसके साथ लगा हुआ OCS, O E C I O U S. OCS का मतलब होता है घर, मोनो मीन्स क्या होता है? एक, ओसीएस का मतलब होता है घर। अगर किसी पौधे पे नर और मादा दोनों, राइट है, नर और मादा दोनों एक ही पौधे पर मिल जाए, यानी कि एक ही घर में, एक ही घर पर दोनों लिंग रहते हो, उस पौधे को इंग्लिश में कहते हैं मोनोसियस, हिंदी में कहते हैं द्विलिंगी। तो द्विलिंगी को मोनोसियस, एकलिंगी को डायोसियस, एकलिंगी को डायोसियस। बेटा कमेंट पर्सनल यहां नहीं करना है। 29 तारीख को ज्यादा दिन नहीं हुए यार, ज्यादा दिन नहीं हुए देवता, ये हो सकता है संडे भी तो आ गया बीच में, और भारतीय डाक एक आध दिन ऊपर नीचे हो जाएगी, बुक आएगी। यहां कमेंट करने से पहले कभी भी पहले नहीं आएगी, और नहीं कर, नहीं करने से लेट नहीं आएगी। थोड़ा सा कंट्रोल रख बेटा, अभी टाइम पड़ा है, टाइम पड़ा है, ऐसे मत कर बेटा, डिस्टर्ब मत कर। आएगी 101% आएगी, आज आ जाएगी, नहीं कल आ जाएगी, बस प्लीज। ऐसे पर्सनल कमेंट के लिए क्यों इन क्यों पाप ले रहा है बेटा? कहां से सिलेक्शन होगा इन बच्चों का? ये जो बच्चे पढ़ना चाह रहे हैं ना, ये बच्चे, इसका पांच दो तीन मिनट खराब कर दिया आपने, दो तीन मिनट खराब कर दिया बेटा आपने। इसका आपको जो है ना पाप लगेगा बेटा, देखना आप, क्योंकि आपका पर्सनल क्वेश्चन, आपकी पर्सनल प्रॉब्लम, उसके लिए नंबर दे रखे, एक भी सिंगल भी नहीं रहेगा जिसकी नहीं पहुंची हो। हजारों पहुंच गई बेटा, और जो सौ दो सौ अब 29 तारीख को भेजा है तो 30 तो भेजी होगी, एक संडे पड़ गया यार, इतना दिमाग रख भाई, एक आध दिन तो ऊपर भी हो सकता है थोड़ा यार, इतना समझदार समझदारी कर बेटा, अच्छा बच्चा है, आप कंटिन्यूटी पढ़ रहे हैं, लगातार ले रहे हैं, आएगी बेटा, भेजी हुई है, एक भी सिंगल की नहीं रहेगी। हो सकता है किसी के 2 दिन एक्स्ट्रा लग जाए, सेम डे भी पहुंच रही है। आपके साथ एक बच्चा है जिसकी सेम डे डिलीवरी है, वो ऊपर नाम जा रहा है, देखो एक बार, वो अभी लिखेगा, देख रहा हूं, सेम डे डिलीवरी, मतलब यहां से हमने 2 बजे रवाना किया, शाम को 6 बजे मैसेज आ गया कि सर मेरी सेम डे डिलीवरी है भारतीय डाक की, 3 दिन 4 दिन नॉर्मल लग जाते हैं। प्लीज यार ऐसे मत करो बेटा।
डिस्टर्ब मत करो बेटा प्लीज, पढ़ाई पे फोकस करो। अभी तो पढ़ ही रहा है यार बेटा, थोड़ी है। हम्म, यहां पर अगर दोबारा कमेंट किया ना बेटा मैं अब हटा दूंगा। अगर किसी ने बुक संबंधी शब्द भी लिखा तो उसको मैं रवाना कर दूंगा बेटा। इतना भी अगर आपको हमारे पर विश्वास नहीं है या इससे लिखने से जल्दी आ जाएगी तो फिर डालते रहो यार, डालते रहो बेटा। अब देखो कमेंट आ गया, एक बच्चे ने कमेंट किया हाँ सर मेरी सेम डे डिलीवरी इस बच्चे की, सेम डे एक ही दिन में। अब थोड़ा दूर है तो कई बार, अब ये दोषी आप भी हो सकते हैं, ये दोषी आप भी हो सकते हैं, आपने एड्रेस सही नहीं लिखा होगा, आपको खुद को ही नहीं आता होगा मेरा गांव कौन सा है, पोस्ट कौन सी है। कई बार ऐसी भी तो उसमें बेचारा डाकिया परेशान हो जाता है ढूंढते ढूंढते कई बार। ऐसे मत करो बेटा यार, ये गलत हो गई है बीच में आपने ना बहुत गलत, ये, ये मत करो बेटा ऐसे, ऐसे मैं पढ़ा नहीं पाऊंगा, डिस्टर्ब होता ही। जब आपको कह दिया कि आएगी आपकी 101%, ठीक है बेटा। ये आ गई भाई। अब ये कहां लगेगा मादा और कहां लगेगा नर, ध्यान देना इधर। जो लंबी वर्तिका होती है ना, लंबी, जिसकी वर्तिका लंबी हो, यूं निकल के जा रही है सिल्क की तरह। भाई नाम ही क्यों हो गया, नाम ही सिल्क क्यों पड़ा, नाम सिल्क क्यों पड़ा? क्योंकि इसकी जो वर्तिका है ना, वर्तिका, ये शुरू करो अब, ये भाई साहब इधर नहीं चलते, ये शुरू करो अब, ऐसे दोबारा मत लिखना बेटा, दोबारा भूल के मत लिख देना, चाहे जाए यहां से, कोई दिक्कत नहीं है, जरूरी नहीं है तेरी यहां। शुरू करो अभी, ये तो आदेश तो चलते ही नहीं है, इसके लिए पे नहीं किया आपने दोस्त, गलत जगह आ गया। तो लंबी जो वर्तिका है ना बेटा, वो अगर यूं वर्तिका निकल के जा रही है फूल में से यूं यूं यूं, और यूं जाके है ना, जो लगभग काफी लंबाई तक, तने की लंबाई के बीच में से लगेगा, और काफी लंबा जो है ना बेटा सिल्की तंतु निकल के जा रहा है, उसको बोलते हैं सिल्क या मादा पुष्प या कोब। दोबारा सुनना, वर्तिका जानते हो? वर्तिका, वर्तिका देखो ये बीच वाला जो पार्ट होता है ना जायांग का, इसको बेटा वर्तिका क्या बोलते हैं, वर्तिका। अगर ये वर्तिका लंबी हो जाए यूं सिल्क की तरह, बिल्कुल जैसे रेशम होता है ना सिल्क, उस रेशम की तरह बढ़ के, है ना, हाँ तने की लंबाई के बीच में लगेगा ही, तो वर्तिका वाला जो लंबी वर्तिका वाला जो फूल है ना, लंबी वर्तिका है, वो तो मादा पुष्प यूं समझ लो आप। लगेगा कहां पर? बीच में सी। लगेगा कहां पर? बीच में सी। दोबारा सुनना, लंबी वर्तिका वाला जो सिल्की तंतु है, दोबारा सुनना, बीच में से लगेगा और एक लंबी सी वर्तिका निकली रहेगी, उसको तो बोलते हैं सिल्क, सिल्क, सिल्क या ईयर, ईयर, ईयर या कोब। तो अब क्वेश्चन कभी एग्जाम में आ जाए कि मादा पुष्प कहां रहता है? बीच में। उसकी वर्तिका होती है लंबी, जैसे कोई रेशम निकलता है ऐसी, बस ये रेशम की वजह से या रेशम की तरह होने के कारण, सिल्क की तरह होने के कारण इसका नाम होता है सिल्क। Is it clear? हाँ, मिड में लगती है, राइट है भाई। और या फिर इसको ईयर बोल देते या इसको बोल देते हैं कोब। और ये आना क्या कहलाता है? ये कभी सिल्क आई तो इसको कहते हैं सिल्किंग। तो मादा पुष्पक्रम का या सिल्क का आना कहलाता है सिल्किंग। कितने बच्चों को सिल्क मस्त समझ में आ गया? बीच में लगता सिल्क, बढ़ गई इसकी वर्तिका। ये मादा फूल लगता है तने के बीच में, और इसकी वर्तिका जो है ना, हाँ वर्तिका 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 स्टाइल, वो लंबी होके सिल्क की तरह बन जाएगी बेटा, सिल्क की तरह बन जाएगी। इसको बोलते हैं सिल्क ईयर या कोप, राइट बेटा। अब ऊपर ही ऊपर लगे तो यहां पर लगे नर पुष्पक्रम लगता है ऊपर, शीर्ष पर लगता है नर पुष्पक्रम टेसल, और यहां पर लगता है silk, tassel tassel silk, tassel tassel, नर नर पुष्प, सिल्क सिल्क सिल्क, नहीं टेसल सिल्क टेसल, ऊपर लगे तो टेसल नर पुष्प, और नीचे बीच में से लगे तो सिल्क। और सिल्क का आना सिल्किंग, टेसल का आना टेसलिंग। तो शीर्ष पर लगने वाला होता है नर पुष्प, ऊपर लगता है बेटा। और टेसल हटाएंगे, कभी हटाते ना, कभी आपको ना किसी पौधे को सिर्फ मादा ही बनाना है तो नर पुष्पक्रम को हटा देते हैं, टेसल को हटा देते हैं, और टेसल को हटाना कहलाता ही डी टेसलिंग। डी मीन्स क्या होता है बेटा? हटाना। डी शब्द कहीं भी लग जाओ, अगर किसी वाक्य के शुरू में लग रहा है ना भाई, उसको बोलते हैं हटाना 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 हटाना, क्या बोलेंगे उसको? हटाना। तो नर पुष्प क्यों हटाते हैं? किसी पौधे को मादा बनाना हो, केवल ही मादा ही रखने हैं, मुझे नर पुष्प चाहिए ही नहीं, तो हटा दो उनको, नर को सबको। इसको बोलते हैं डी टेसलिंग। टेसल को हटाना, जैसे सींग, सींग होते हैं हॉर्न, उनको हटाना डी हॉर्निंग। बीक चोच हटाना डी बीकिंग। तो टेसल नर पुष्पक्रम हटाना डी टेसलिंग, डी टेसलिंग, डी टेसलिंग। हाँ, संकरण में करते हैं, संकरण के लिए ऐसा हटाना पड़ता है, राइट है भाई, सही है। अगर अपन पूरे नर पुष्प को नहीं हटाए, केवल उस फूल के ना, केवल फूल के हम सिर्फ पुंकेसर को हटा दे या पुमंग को हटा दे, तो उसके लिए भी एक टर्म आता है इमास्कुलेशन। पूरा फूल ही हटा दिया तब तो डिटेसलिंग, और उस फूल के केवल नरजन्नांग को हटा दिया, है ना, हाँ नरजन्नांग को हटा दिया, तब वो कहलाता है इमास्कुलेशन। देखो स्वपरागण रोकने के लिए कि वो खुद का खुद परागण नहीं करे, मैं चाहूं वैसे दो पौधों में परागण हो, उसके लिए क्या करते हैं, मादा बनाते हैं पौधे को, और मादा बनाने के लिए उस पुष्प में से अगर आप नरजन्नांग को हटा रहे हो, मतलब पुमंग को हटा रहे हो, या पुंकेसरों के समूह को या पुमंग को हटा रहे हो, तो उसके लिए टेक्निकल टर्म आता है इमास्कुलेशन, जो वेरी वेरी मोस्ट है।
बहुत ज्यादा मोस्ट है कि किसी पौधे को, किसी पौधे के नर जननांग हटाना कहलाता है इमास्कुलेशन, पुमंग हटाना कहलाता है, पुमंग होता है एंड्रोसियम, एंड्रोसियम हटाना कहलाता है इमास्कुलेशन, राइट बेटा। तो मुझे लग रहा है यहां तक आपका सारा क्लियर हो चुका है। एक बार फिर से देखिए, अगर बीच की ओर लग रहा है तो वो कहलाएगा सिल्क, हटाना डीसिल्किंग, फूल को कहेंगे सिल्क, और है ना आना सिल्किंग, हटाना, हटाते नहीं वैसे, डीसिल्किंग वर्ड नहीं आता है, मादा पुष्प को हटाते ही नहीं, इसलिए डीसिल्किंग मैं गलत बोल गया, आना सिल्किंग। इसमें टेसल का आना टेसलिंग, टेसल का आना टेसलिंग ऊपर लगता है ये, और टेसल को हटाना, मादा बनाने के लिए टेसल को हटा दे, नर पुष्प को हटा दे तो डी टेसलिंग। और अगर पूरा फूल नहीं उठा के उसके केवल नरजननांग हटाए, केवल नरजननांग ही हटाए तो, तो वो कहलाता है इमास्कुलेशन, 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 इमास्कुलेशन। ठीक है भाई, उसको बोलेंगे इमास्कुलेशन। क्लियर है भाई? चलिए बेटा, बहुत अच्छे बच्चे हो। अब इसमें क्या होता है, मक्का क्या होती है, नरजननांग पहले पक जाते हैं, नरजननांग पहले पकते हैं। अगर नरजननांग किसी में पहले पके, मैं कई क्लासों में बता चुका हूं, उसको कहते हैं protoandry, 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 protoandry. Tassel हटाने से सेल्फिंग नहीं रुकती क्या? टेसल हटाने के बाद में ऊपर एक वो बैग भी पहनाना पड़ता है, है ना बेटा। हालांकि स्वपरागण तो रुक जाएगा, स्वयं तो नहीं होगा, सेल्फिंग तो रुक जाएगी, लेकिन परपरागण रोकने के लिए ऊपर बेगिंग और करनी पड़ती है। तो प्रोटो एंड्री होती है तेरी मक्का। भाई प्रोटो क्या होता है? पहले, प्रोटो प्रोटो पहले रे पहले, एंड्री रे एंड्री, एंड्रोसियम जिसको आप अभी कह रहे थे पुमंग। तो किसी में प्रोटो मतलब पहले, एंड्री बोले तो एंड्रोसियम। अगर पुमंग किसी पौधे में पहले पकता है, यानी कि नरजनांग पहले पकते हैं, तो उसको बेटा प्रोटो एंड्री कहा जाता है। मादा जननांग इसमें बाद में पकते हैं। तो मक्का क्या निकली? प्रोटो एंड्री। मक्का क्या निकली? प्रोटो एंड्री। हो गया। एक मक्का ना उसकी एक जंगली संबंधी है, मक्का का एक सबसे नजदीकी जंगली संबंधी होता है, राइट है भैया। डिटेसलिंग में और इसमें इमास्कुलेशन में यह फर्क है कि एक फूल है द्विलिंगी, इसमें तो चलो चल जाएगा, इसमें तो फूल ही अलग अलग आ रहे हैं, लेकिन एक फूल है द्विलिंगी, उस द्विलिंगी फूल में अगर आपने फूल ही हटा दिया तो फिर तो मादा भी गया, फिर तो बेटा उसमें से मादा भी चला गया।
मादा भी गया। तो उसमें क्या करते हैं, जैसे ऐसे फूल हो ना, तो उसमें केवल अंदर के नरजनांग निकालते हैं ऐसे। मक्का की बात नहीं कर रहा हूं, मक्का में तो डिटेसलिंग ही करते हैं, मक्का में तो अलग से निकालने की जरूरत नहीं है, वो तो डिटेसलिंग ही होगा। नर पुष्प को फूलों को हटा देते हैं, सारे के सारे फूलों को ही हटा देते हैं, ठीक है। मक्का में तो ऐसे ही करते हैं, लेकिन किसी फूल को द्विलिंगी और उसको मादा बनाना है तो उसकी केवल नरजनांग हटाते हैं। तो नरजनांग हटाओगे तो इमास्कुलेशन, और मक्का में तो क्या फूल ही अलग अलग आ रहे हैं, तो पूरा फूल तोड़ के ही फेंक देंगे ना। समझ में आ गया बेटा? चलो पूरा फूल ही तोड़ के फेंक देंगे मक्का में तो। तो इसका एक नजदीकी जंगली संबंधी है जिसका नाम है जियामेज मैक्सिकाना या टियोसिंट। टियोसिंट बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि मक्का का सबसे करीबी जंगली संबंधी जिससे मक्का की उत्पत्ति हुई, राइट है। दोबारा सुनना, मक्का की सबसे करीबी जंगली संबंधी जिससे मक्का की उत्पत्ति हुई वो कहला, वो है टियोसिंट, या जिसका नाम है जियामेज सब स्पीसीज मैक्सिकाना। तो जंगली मक्का टियोसिंट, आज की मक्का जन्म लिया, उसे जन्म लिया बेटा, राइट है। अब लेते हैं भारत में मक्का कौन लेके आए, तो ये सोलहवीं शताब्दी में पुर्तगाली लेके आए, सोलहवीं शताब्दी में पुर्तगाली लेके आए मक्का को। वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, मक्का भारत की नहीं है, ये मध्य अमेरिका या मेक्सिको की है। तो इंडिया में कब आई? सोलहवीं शताब्दी में आई। कौन लेके आए? पुर्तगाली लेके आए। सूखा इसको पसंद नहीं है, जैसे बाजरा सूखा सहन कर लेता है, मोट तो बहुत सहन कर लेता है, ग्वार भी सहन कर लेता है, लेकिन ये सूखा सहन नहीं करती, न सूखा सहन करती है न पानी भरा हुआ सहन करती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है कि निम्न में से सूखा और पानी जलमग्नता दोनों से संवेदनशील कौन है, दोनों से ही नुकसान होने वाली फसल कौन है? Answer will be maize. Maize सूखा भी नहीं चाहिए, पानी भी नहीं चाहिए, ऐसी है तेरी मेज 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 मेज। हो गया, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद कुल उत्पादन, जितना उत्पादन होता है उसका 35% तो आदमी खाने के लिए यूज करता है, 35% मानव के काम आता है। 25% ना मुर्गियों को दे देते हैं या बतखों को देते हैं, मतलब पोल्ट्री फीड के रूप में काम आता है। और हाँ, पशु आहार भी आ जाता है उसमें, 25% में पोल्ट्री या एनिमल्स को खिलाते हैं। 15% ना खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, जो प्रोसेसिंग प्लांट्स होते हैं, प्रोसेसिंग फैक्ट्रीज होती है, वहां पर यूज करते हैं। तो कुल उत्पादन का 35% तो आदमी खाता है, मानव के लिए काम आता है, है ना भाई। 25% ना पोल्ट्री में, पीली मक्का खिलाते हैं ना मुर्गियों को, और पशु आहार के रूप में काम आता है। और 15% ना बेटा इंडस्ट्रियल यूज में आता है, इंडस्ट्रियल यूज में आता है। Is it clear? तो टोटल प्रोडक्शन का 35% आदमी खा जाता है, 15% ना पोल्ट्री में और एनिमल फीड के रूप में काम आ जाता है, और पंद्रह पच्चीस परसेंट और पंद्रह परसेंट को ना प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में यूज करते हैं। मतलब मे बी आप पॉपकॉर्न बना रहे हैं, मे बी ना और कोई दूसरी काफी सारे स्टार्च वगैरह ले रहे हैं ऐसे, तो ये पंद्रह परसेंट आएगी। दो जीन इसमें इंपॉर्टेंट है, ओपेक्टो फ्लोरेटो, ओपेक्टो फ्लोरेटो, मक्का में है दो दो, बहुत इंपॉर्टेंट। और भी हो सकते हैं लेकिन दो और भी हो सकते हैं क्या, जीन तो बहुत होते हैं, देखो जीन तो बहुत होते हैं, आपके अंदर करोड़ों जीन है जो आपके अलग अलग कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन काम के जो जीन है ना बेटा वो दो है, काम के दो जीन है, ओपेक टू फ्लोरेटो, ओपेक टू फ्लोरेटो, ठीक है बेटा। दानों में तेल होता है चार परसेंट। एक बार कंपटीशन में, एक बार नहीं दो बार आ गया क्वेश्चन कि ऐसी कौन सी दलहनी फसल है जिसके दाने खाने के भी काम आते हैं और दानों से तेल भी निकल जाता है, तो वहां पर मक्का आंसर था। हालांकि होता है सिर्फ चार परसेंट तेल, मक्का में तेल कितना होता है? सिर्फ चार परसेंट, लेकिन तेल होता है, राइट। तो ये हो गई आपकी प्रोटीन और दानों में तेल, तो है ना। अब चलते हैं प्रोटीन। तो प्रोटीन जो होती है ना इसके अंदर वो होती है जी gene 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 protein, याद ऐसे करते हैं, gene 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 protein, gene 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 protein. तो जीन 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 प्रोटीन, ठीक है भाई। अब प्रोटीन तो ठीक है, जीन भाई जीन प्रोटीन, अब की बार जीन नहीं है, ओपेक टू फ्लोरिटू तो जीन ही थे। अब की बार ना, अब की बार उसके, हाँ उसके अंदर जो है ना प्रोटीन का नाम जीन है। एक बार फिर से देखिए आप, एक बच्चे को स्क्रीनशॉट भी लेना है। ये तो जीन है, जीन तो जानते होंगे डीएनए का वो भाग, डीएनए का वो भाग जो किसी एक करेक्टर के लिए जिम्मेदार होता है। जैसे डीएनए बहुत लंबा होता है, उसका केवल एक एक पार्ट निकाल जाओ कि साहब इतनी दूर का डीएनए है ना, ये आदमी के एक रंग को देखता है, रंग को कंट्रोल करता है, इतना जो है ना नाक की लंबाई को कंट्रोल करता है, इतना जो है ना वो आदमी की साइज को, लंबाई को कंट्रोल करता है, इतना जो है ना ऐसे जीन, जीन के डीएनए के वो वाले भाग जो किसी एक करेक्टर को कंट्रोल करते हैं उनको कहते हैं जीन। ध्यान आपको ध्यान होगा। तो जीन की बात करें तो ओपेक टू फ्लोरिटू, लेकिन प्रोटीन का नाम जीन है, उसकी स्पेलिंग अलग है बेटा, हो गया। तो प्रोटीन का नाम है जीन, मक्का की प्रोटीन कहलाती है जीन। तो जीन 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 प्रोटीन। और प्रोटीन हमेशा बेटा अमीनो अम्लों से बनती है, प्रोटीन हमेशा एमिनो एसिडों से बनती है, एमिनो एसिड से बनती है। और इसमें ना ये एमिनो एसिड नहीं होते मक्का में, बाकी होते होंगे, लेकिन ट्रिप्टोफेन और लाइसिन की कमी पाई जाती है। वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। तो इसकी प्रोटीन का नाम ही क्या है? जीन है। और इसमें इसकी जो प्रोटीन होती है उसमें दो एमिनो एसिड जो हमारे लिए काम के होते हैं वो इसमें होते ही नहीं है। ट्रिप्टोफेन नहीं होता है, लाइसिन भी नहीं होता है। ट्रिप्टोफेन नहीं होता, लाइसिन भी नहीं होता, ट्रिप्टोफेन नहीं होता, लाइसोसी, लाइसिन भी नहीं होता। Very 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 most question है। मक्का में ना, मक्का में टेक्सास साइटोप्लाज्म में है ना, मक्का का जो साइटोप्लाज्म जानते हो, कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य है ना बेटा, और टेक्सास साइटोप्लाज्म या टी साइटोप्लाज्म कहते हैं। मक्का का जो साइटोप्लाज्म है वो टी साइटोप्लाज्म है, उसमें नर बंध्यता के लक्षण कह दो या नर बंध्यता के जीन कह दो, वो साइटोप्लाज्म में होते हैं। भाई साइटोप्लाज्म तो सब जानते हैं, नौवीं क्लास के विज्ञान के नौवें पार्ट में आ जाता है। देखो इधर ये कोई कोशिका है, ये बेटा उसका न्यूक्लियस है, केंद्रक है, ये क्या हो गया न्यूक्लियस या केंद्रक। और ये जो बीच वाला, ये कौन है, न्यूक्लियस है ना बेटा, इसके बीच का जो ये एरिया दिख रहा है आपको, इस एरिया में जो भी पाया जाता है, जो भी पाया जाता है उसको साइटोप्लाज्म कहते हैं। भाई साहब इधर ऐसे कमेंट नहीं करने, ये पक्षी उड़ सकता है, आप उड़ जाओगे इधर से, इधर नहीं चलना बेटा, इधर नहीं चलना, और चले जाओ बहुत सारे डालो बेटा, कहीं भी डालो, इधर नहीं करना। साइटोप्लाज्म तो मक्का में अब ये देखो, अब जीन पता है कहां होते हैं, जीन, जीन कहां होते हैं? जीन होते हैं मेनली आपके केंद्रक में, क्योंकि डीएनए मेनली यहां पाया जाता है, डीएनए, डीएनए यहां पाया जाता है बेटा मेनली। और जो केंद्रक में जीन होते हैं उनको बोलते हैं कैरियोजीन, क्योंकि कैरियो का मतलब ही क्या होता है, केंद्रक, केंद्रक कैरियो, कैरियो केंद्रक, right. Karyo word is always use for nucleus. तो केंद्रक में पाए जाने वाले जीन कहलाते हैं कैरियोजीन। लेकिन बेटा कुछ जीन ऐसे भी होते हैं जो ना यहां पाए जाते हैं, जैसे आपका माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया में भी डीएनए होता है। ये माइटोकॉन्ड्रिया, इसके अंदर भी क्या पाया जाता है, अंदर की ओर डीएनए। और डीएनए का वो खंड, डीएनए का वो सेगमेंट जो किसी भी लक्षण को कंट्रोल करता है वही जीन कहलाता है। तो जीन यहां भी मिल गए, कोशिका द्रव्य मिल गए, उनके लिए जो जीन कोशिका द्रव्य मिलते हैं उनको बोलते हैं साइटोजीन। साइटो वर्ड आता है किसके लिए, कोशिका के लिए। साइटो वर्ड हमेशा किसके लिए आता है, कोशिका के लिए। तो अगर जीन मिलते हैं केंद्रक में तब तो कहते हैं कैरियोजीन। तो कैरियोजीन तो एक नॉर्मल जीन होता है जो हर इंसान में, गाय में, भैंस में, कुत्ते में, बिल्ली में, आम में, ऊंट में, सब में पाया जाता है, राइट बेटा। और अगर कभी जो है ना माइटोकॉन्ड्रिया में या लवक में, लवक में तो होते हैं, प्लास्टिड में भी तो होता है डीएनए, इनके जो जीन है कोशिका उनको बोलते हैं साइटोजीन। तो इसमें एक साइटोप्लाज्म जो है ना बेटा, टेक्सास साइटो, इसका जो साइटोप्लाज्म है ना उसको टेक्सास साइटोप्लाज्म कहते हैं, टेक्सास साइटोप्लाज्म। और वहां पर जो जीन है, किसके लिए जीन है? एक तो नर बंध्यता के लिए, एक रोग ग्राहिता के लिए, वो इसमें दोनों पाए जाते हैं। देखो मक्का का जो साइटोप्लाज्म है, टेक्सास साइटोप्लाज्म या टी साइटोप्लाज्म, उसमें नरबंध्यता की भी जीन है और रोग ग्राहिता के भी जीन है। डिजीज जो एक्सेप्ट करने के या डिजीज को ससेप्टेबिलिटी के जीन भी इसमें पाए जाते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत जोरदार क्वेश्चन है कि नरबंध्यता का जीन मक्का में कहां पाया जाता है? Answer will be Texas cytoplasm, Texas cytoplasm. रोग ग्रहण करने वाला जीन या लक्षण भी कहां मिलेगा आपको? टेक्सास साइटोप्लाज्म में मिलेगा, राइट। विश्व में सबसे ज्यादा ट्रांसजेनिक जो फसल है वो सोयाबीन होती है। दुनिया का बेहतरीन क्वेश्चन है। सारी सृष्टि एक तरफ है, सृष्टि के सारे क्वेश्चन एक तरफ है, ये वाला क्वेश्चन एक तरफ है कि भाई साहब सबसे ज्यादा जो प्रोडक्शन पूरी दुनिया में हो रहा है ना धान्य फसलों में, है ना, मतलब फसलों में, है ना, दुनिया में, तो प्रोडक्शन में कौन सी, प्रोडक्शन में कौन सी ट्रांसजेनिक, ट्रांसजेनिक जानते हो? कितने बच्चे ट्रांसजेनिक जानते हैं बेटा? टेक्सास तो टाइप ऑफ साइटोप्लाज्म होते हैं। अब ऐसे तो साइटोप्लाज्म को बेटा साइटोप्लाज्म क्यों कहते हैं, है ना? तो टेक्सास एक टाइप ऑफ साइटोप्लाज्म बेटा, कोशिका द्रव्य का एक प्रकार है। ट्रांसजेनिक फसल किसे कहते हैं? जिसमें बाहर से डाला जाता है जीन, बाहर से डाला जाता है जीन। जैसे ये कोई फसल है, मक्का है आपकी, कपास है, सोयाबीन है, इनमें ऐसे जीन लाला के डाल दिए, जैसे एक कीटों से बचा जो आपका है ना बेसिलस थुरेजेंसिस। बेटा इसके लिए एक बच्चे नंबर टाइप कर रहे हैं, आपने शायद नंबर नहीं लिए, उस नंबर से आपको सब कुछ मिल जाएगा बेटा। एक नंबर बच्चे और टाइप कर दो बेटा इनको, ये बुक्स के लिए क्या करना है, इनको नंबर दे दो बेटा, वो बात कर लेंगे, व्हाट्सएप कर देंगे उस पर। जैसे एक बीटी जीवाणु आता है, एक एग्जांपल दे रहा हूं मैं ट्रांसजेनिक का, एक बैक्टीरिया आता है बिट्टी। ये बिट्टी जीवाणु क्या है बेटा, ऐसी प्रोटीन बनाता है जिससे उसके ऊपर ना, इसके पास एक जीन है, उस जीन से ऐसी प्रोटीन बनती है कि उसके ऊपर कभी इंसेक्ट अटैक नहीं करते, इंसेक्ट उसके ऊपर अटैक नहीं करते। जब वैज्ञानिकों को पता चला यार एक जीवाणु है, एक जीवाणु है उसके पास ऐसा जीन है, जब साइंटिस्ट ने बताया ना कि एक जीवाणु है जिसके पास ऐसा जीन है कि अगर वो जीन कोशिका अगर किसी प्लांट में डाल दे तो जैसे बैक्टीरिया में वो प्रोटीन बन रही थी ना, जिससे कीट नहीं खा रहे, वैसी प्रोटीन प्लांट भी बनाने लग जाएंगे। तो उनके दिमाग की बत्ती जल गई साइंटिस्ट, तो वैसे पता आपको उनको तो मौका मिलना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया, इस बीटी का वो जीन निकाला जो इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्रोटीन बना रहा था, है ना, और उसको ले जाके प्लांट्स में डाल दिया। अब जब बाहर से जीन डाल दिया ना किसी प्लांट में, उस प्लांट को बोलते हैं ट्रांसजेनिक प्लांट। किसी एनिमल में डाल दिया तो उसको बोलते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल, राइट है। तो बीटी कपास ऐसी बनी है, बीटी कपास और ये बीटी मक्का ऐसी बनी है बेटा, राइट है। तो सबसे ज्यादा अगर कोई प्रोडक्शन दुनिया में दे रही है ना बीटी में से, ट्रांसजेनिक जिसमें बाहर से जीन डाला हुआ है, तो सोयाबीन एक नंबर पे आती है, दुनिया के बेहतरीन क्वेश्चनों में से आता है। लेकिन मक्का उसमें दो नंबर पे आती है, फिर मक्का उनमें दो नंबर पे आती है, कपास तीन नंबर पे आती है। ये तो आप लिख लेना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन अगर आप लिखने के शौकीन है तो, कि सबसे ज्यादा प्रोडक्शन देने वाली ट्रांसजेनिक फसल कौन सी है? सोयाबीन। दो नंबर पे कौन आती है? मक्का। क्या ट्रांसजेनिक फसल समझ में आ गई भाई? ट्रांसजेनिक समझ में आ गई ना, जिसका जीन बाहर से डाल दिया गया हो, उस जीन को बोलते हैं ट्रांसजीन। हाँ अभी आएगा क्राइस एसी सब आएंगे बेटा, राइट है। तो ये डाल दिया गया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। धान्य फसलों में ये ज्यादा उपज देने की क्षमता रखती है, इसलिए इसको अनाजों की रानी भी कहा गया है। मैं नहीं कह रहा हूं अनाजों की रानी, इसलिए इसने अपनी काबिलियत पे रानी का खिताब पाया है कि धान्य फसलों में इसका प्रोडक्शन बहुत अच्छे वाला होता है। धान्य फसलों में सर्वाधिक उपज क्षमता इसकी, इसलिए इसको जादुई फसल भी कहते हैं, मिराकल क्रॉप। छोटी मोटी चीज नहीं है, मक्का मिराकल क्रॉप भी कहलाती है। और साथ साथ इसको बना दिया गया queen of the cereals, queen of the cereals. तो ज्यादा पैदावार देने के कारण धान्य फसलों में सबसे ज्यादा पैदावार देती है, बस इसी वजह से इसको दे दिया गया है रानी का खिताब। तो this is queen of the cereals. Clear. आगे बढ़ जाते हैं, एक पेनिसिलिन बनाते हैं। आपको पता है पेनिसिलिन की खोज किसने की थी या किसने निकाला सबसे पहले? सबसे पहले पेनिसिलिन निकाला था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। सबसे ज्यादा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने निकाला था, राइट है। तो सबसे पहले डिस्कवर किया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, मतलब सबसे पहले निकाला था। तो पेनिसिलिन आज भी बनाते हैं और उसमें मक्का का यूज आज भी करते हैं। पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, और पेनिसिलिन एंटीबायोटिक होती है। पेनिसिलिन की जो निकाला गया था ना, वो पेनिसिलम नोटेटम नामक कवक से शायद निकली थी और इसका भी यूज पेनिसिलिन बनाने में करते हैं बेटा, एंटीबायोटिक हो। नहीं जिब्रेला फ्यूजिकुराई नहीं बेटा, वो तो जिब्रेलिन निकला था, जिब्रेला फ्यूजिकुराई से तो जिब्रेलिन निकला था, पेनिसिलिन तो पेनिसिलियम नोटेटम शायद फंजाई थी, राइट भाई। इसका टेस्ट वेट होता है 280 ग्राम। 1000 दानों के वजन को टेस्ट वेट कहते हैं, 1000 दानों के वजन को टेस्ट वेट कहते हैं। और इसका टेस्ट वेट, मक्का का टेस्ट वेट होता है 280 ग्राम। चलिए बेटा बहुत बहुत धन्यवाद, आगे बढ़ जाते हैं।
हो गया भाई? तो मक्का का टेस्ट वेट 280 ग्राम। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब चलते हैं क्या क्या है इसके अंदर। एक तो सी फोर प्लांट है, सी फोर प्लांट होती है तेरी मक्का। Very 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 most question है। सी फोर प्लांट गिने चुने होते हैं बेटा, सी फोर प्लांट्स गिने चुने होते हैं, सी थ्री बहुत ज्यादा होते हैं। तो सी फोर प्लांट में आपको बता दूं पहले तो होता क्या है। सी फोर प्लांट उन पौधों को कहते हैं जिनका प्रकाश संश्लेषण का पहला स्थायी यौगिक, पहला कंपाउंड जो प्रकाश में बनता है वो बनता है ओ ए, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। ये ऑक्जेलो एसिटिक एसिड या ओ ए होता है, ये होता है चार कार्बन का। कितने कार्बन का होता है? चार। नहीं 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 नहीं, नहीं, लॉन्ग डे अलग होते हैं, वो अलग आएगा। लॉन्ग डे शॉर्ट डे अलग होते हैं बेटा, वो अलग चीज है। सी फोर शब्द अलग होता है। सी फोर तो उनको बोलते हैं जिनमें प्रकाश संश्लेषण का, फोटोसिंथेसिस का पहला स्थायी यौगिक, स्टेबल कंपाउंड ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल बनता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल बनता है जो चार कार्बन का यौगिक होता है, उनको बोलते हैं। और सबसे पहले इस चार कार्बन का है, इसीलिए पौधों को तो बोलते हैं कार्बन चार पादप, और इस चक्र को बोलते हैं कार्बन चार चक्र। इसकी खोज की थी कार्बन चार चक्र की हैच व स्लेक, हैच व स्लेक ने की थी। और हैच और स्लेक ने की किसमें थी? इसकी खोज हुई थी गन्ने में। तो गन्ना सी फोर पादप होता है, गन्ना बेटा सी फोर पादप होता है। मक्का भी सी फोर पादप होती है, चौड़ाई भी सी फोर पादप होती है, ज्वार भी सी फोर पादप होता है, बाजरा भी सी फोर पादप होता है। बाकी इसकी दो तीन चार और है, बाकी सारे के सारे सी थ्री होते हैं। सी फोर चक्र को हैच सेलेक्ट चक्र भी कहते हैं, बिल्कुल सही है। और एक चक्र और होता है जिसको कहते हैं, जो ज्यादातर पौधे होते हैं ना वो सी थ्री होते हैं। सी थ्री का पहला स्टेबल प्रोडक्ट होता है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, पीजीए। ये कितने कार्बन का यौगिक है? तीन कार्बन का, इसलिए चक्रों कहने लगे सी थ्री चक्र और पौधों कहने लगे सी थ्री पादप। दोनों वेरी मोस्ट क्वेश्चन है कि सी थ्री पादपों में पहला स्थायी यौगिक phosphoglyceric acid, phosphoglyceric acid, phosphoglyceric acid, और सी फोर का पहला स्थायी यौगिक ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। तो ये हो गई आपकी इंपॉर्टेंट वाली बात कि सी फोर होता है तेरा मक्का, कई एग्जाम में आया हुआ है, पुराने पेपरों में देख लेना चाहिए आप। एक परपरागित है बेटा, कभी स्वपरागण नहीं होता, स्वपरागण नहीं होता, हमेशा परपरागण है। परपरागित होगी वो, क्योंकि प्रोटोएंड्री है, नर जननांग पहले पकते हैं, मादा बाद में पकते हैं, इसलिए परपरागित होती है तेरी मक्का। प्रोटीन 10% लेके घूम रही है तेरी मक्का। अभी आई थी प्रोटीन जीन होती है, मुख्य प्रोटीन जीन, और जीन प्रोटीन होती है उसमें, मतलब इसमें जो प्रोटीन पाई जाती है वो 10% है। फैट इसमें 4% है। वसा कितनी होती है भाई? 4%। कार बात हो चुकी है पहले भी, अभी तो बात हुई थी भाई कौन सी फसल है जिसके दाने खाने के काम आते हैं और फिर तेल भी निकलता है, तो उसका उत्तर मक्का बताया था, 4% वसा भी होती है, ऑलरेडी बात हो चुकी है इसकी।
कार्बोहाइड्रेट होता है सत्तर परसेंट, कार्बोहाइड्रेट सत्तर, और उस कार्बोहाइड्रेट में भी स्टार्च होती है पैंसठ परसेंट। स्टार्च का बहुत अच्छा स्रोत होता है मक्का, ध्यान रखना, स्टार्च का बहुत अच्छा Source होता है मक्का। यदि आपको स्टार्च चाहिए तो यूज कर सकते हैं मक्का। बहुत अच्छे क्वेश्चन है सारे के सारे। एक अभी थोड़ी देर पहले बात हुई थी कि लाइसी, लाइसिन और ट्रिप्टोफेन इसमें नहीं पाया जाता, लेकिन तीन वेराइटी ऐसी है जिनमें भरा पड़ा है लाइसिन और ट्रिप्टोफेन। शक्ति प्रोटीना रत्ना, शक्ति प्रोटीना रत्ना भरा पड़ा है लाइसिन ट्रिप्टोफेन, भरा पड़ा है लाइसिन ट्रिप्टोफेन। शक्ति है प्रोटीना रत्ना, भरा पड़ा है लाइसिन ट्रिप्टोफेन, लाइसिन। साइलेज बहुत जबरदस्त बनती है इसकी, सबसे बढ़िया साइलेज बनती मक्का की है। साइलेज जानते हो, हरे चारे को हरा का हरा ही, हरे चारे को हरा का हरा ही संरक्षित करना, अचार बनाना पशुओं के लिए एक तरह से अचार हो गया, जैसे हमारे हरे उसको आम को, कच्चे आम को ऐसे कैसे अचार बना लेते हैं उसका, तो वैसे कि वैसे सेम टू सेम ना बेटा, सेम टू सेम ही इन पशुओं के लिए, एनिमल्स के लिए क्या करते हैं, इनके लिए हरे चारे को ऐसे कैसे दबा के उसको ना हरे का हरे कंजर्व कर लेते हैं, बहुत अच्छा वाला टेस्ट ही बढ़ा देते हैं, तो उसको बोलते हैं साइलेज। साइलेज में पैंसठ परसेंट तो होती है नमी, पैंसठ परसेंट तो होती है नमी, और पैंतीस परसेंट होती है शुष्क पदार्थ। तो इंसानों के लिए केरी का अचार या किसी का भी अचार है, पशुओं के लिए साइलेज ही अचार है। हाँ, संरक्षित हरा चारा है, यस। और साइलेज सबसे बढ़िया बनता है, साइलेज मक्का है ज्वार, याद कैसे करते हैं, साइलेज मक्का ज्वार बेरार है, साइलेज मक्का है ज्वार। सबसे बेस्ट साइलेज बनती है मक्का की, दो नंबर पे आता है ज्वार। Is it clear? मक्का में परागण होने में लगते हैं सात दिन। मक्का में परागण क्रिया में कितना टाइम लग जाता है? सेवन डेज, राइट है। अब ट्रिप्टोफेन भी इसमें नहीं है, ट्रिप्टोफेन भी नहीं है, नियासिन भी कम होता है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी मिला के सारा कम होता है। इसलिए कोई इंसान अगर लगातार ही मक्का खाता है तो उसको पेलेग्रा हो सकता है। ट्रिप्टोफेन नहीं है, अभी आया था ना ट्रिप्टोफेन लाइसिन दोनों ही नहीं है, तो ट्रिप्टोफेन अमीनो अम्ल नहीं है, नियासिन नहीं है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी नहीं है। अगर इनकी लगातार कोई आदमी मक्का ही मक्का खाए तो उसको पेलेग्रा हो जाए, उसको तो पेलेग्रा हो जाए, राइट बेटा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। एक प्रोग्राम चलता है इसका संबंधित, आदिवासी क्षेत्रों में चलता है, उसका नाम है गोल्डन रे। रे बोले तो किरण, गोल्डन रे। तो गोल्डन रे एक कार्यक्रम है जो सन 2009 में आदिवासी क्षेत्रों में मक्का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, है ना, मेज का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए उदयपुर और बांसवाड़ा में चला था ये। तो क्वेश्चन आ सकता है कि गोल्डन रे प्रोग्राम किस फसल से संबंधित था? उत्तर आएगा मक्का, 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 गोल्डन रे, मक्का ये मक्का, मक्का, सोना की किरण। 2009 में चला था, बांसवाड़ा उदयपुर में चला था। आपको मैंने अभी जस्ट थोड़ी देर पहले कहा था कि सबसे ज्यादा मक्का होती कहाँ है? साउथ राजस्थान में, दक्षिणी राजस्थान में, उदयपुर है ना, उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, इधर ज्यादा होती है। तो बांसवाड़ा और उदयपुर की जो आदिवासी एरिया है वहां पर मक्का का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए है ना सरकार ने एक प्रोग्राम चलाया था, उसका नाम था गोल्डन रे। अब आते हैं प्रोडक्शन वाले डाटा पे कि विश्व में सबसे ज्यादा मक्का कहां होती है। तो भैया मक्का का नाम आते ही यूएसए आ जाता है, यूएसए, अमेरिका। विश्व में सबसे ज्यादा जो एरिया है ना बेटा, और सबसे ज्यादा जो प्रोडक्शन है वो पहले तो एरिया, एरिया में नंबर वन पे आपका अमेरिका आता है, क्योंकि अमेरिका की तो ये वैसे भी कृषि की रीढ़ है, है ना, बैकबोन ऑफ द agriculture है, राइट बेटा। इसके बाद दो नंबर पे चाइना, तीन नंबर पे भारत, ओ ब्राजील, और चार नंबर पे भारत। समझ में आ गया भाई, हो गया। तो यूएसए ऑन द टॉप, एक ही चीज है, यूएसए ऑन द टॉप. बेटा इनको मोबाइल नंबर डाल दो, जिस बच्चे को ये बुक वाला जानकारी चाहिए डाल दो बेटा। इस पे कमेंट नहीं करना बेटा, लगातार कमेंट नहीं करना है। आ जाए आगे, विश्व में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन भी अमेरिका, यूएसए, उसके बाद आता है चाइना, फिर आता है ब्राजील। भारत में कर्नाटक, मक्का कर्नाटक, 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 मक्का कर्नाटक, याद है आपको कैसे करते याद? सूरजमुखी कर्नाटक, सूरजमुखी कर्नाटक, मक्का कर्नाटक, याद है आपको? रेशम कीट कर्नाटक, याद ऐसे करते हैं, सूरजमुखी कर्नाटक, मक्का कर्नाटक, है ना, ये आपका। तो कर्नाटक में ना सूरजमुखी ज्यादा होती है, मक्का ज्यादा होती है, कॉफी ज्यादा होती है, कॉफी, मक्का, सूरजमुखी, रेशम कीट ज्यादा होते हैं, रेशम कीट ज्यादा होते हैं। तो याद ऐसे करते हैं, अब कर्नाटक दे कैसे करेगी, मक्का कर्नाटक देखे, मक्का कर्नाटक, सूरजमुखी कर्नाटक, रेशम कर्नाटक, रेशम कीट, रेशम कीट कर्नाटक, ऐसे याद करते हैं। सो, सूरज है ना ये सारे, हाँ कर्नाटक में, तो ये भी कर्नाटक में ही ज्यादा होती है। अब आ जाओ राजस्थान, अच्छा एरिया भी ले लो, चलो भारत में उत्पादन कहां हो गया, कर्नाटक। एरिया में आ जाओ, एरिया में एमपी नंबर वन है, एमपी में ज्यादा एरिया है, पंद्रह परसेंट एरिया है, जबकि कर्नाटक में तो कम है। कर्नाटक में थोड़ा पॉइंटों में फर्क है, ए सॉरी दोनों बराबर है, मक्का में दोनों बराबर है बेटा, एरिया में दोनों बराबर है।
दोनों ही बराबर, पॉइंटों फर्क नहीं इनमें, दोनों ही बराबर है, पंद्रह पंद्रह परसेंट है। एरिया एमपी और कर्नाटक का बराबर है, लेकिन प्रोडक्शन में कर्नाटक आगे है, राइट। भारत में सर्वाधिक उत्पादकता आंध्र प्रदेश, भले ही कर्नाटक सबसे ज्यादा मक्का कर रहा होगा, भले ही एमपी का और कर्नाटक का एरिया सबसे ज्यादा होगा, लेकिन प्रति हेक्टेयर में सबसे ज्यादा मक्का होती है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ओ आंध्र प्रदेश। तो प्रोडक्शन प्रोडक्शन सबसे ज्यादा कर्नाटक, एरिया एरिया कर्नाटक और एमपी, लेकिन पर हेक्टेयर, एक हेक्टेयर में सबसे ज्यादा मक्का पैदा करने वाला कौन? आंध्र प्रदेश। राजस्थान में स्वागत है आपका। राजस्थान में Bhilwara on the top, Chittor, Udaipur, Banswara, Bundi, बोले तो साउथ राजस्थान, बोले तो साउथ राजस्थान। भाई मानस आजा। खरीफ में सबसे ज्यादा मक्का करता है रबी, भाई खरीफ में तो होती है, देखो इधर ध्यान देना, खरीफ में तो मक्का बोता ही है, खरीफ में तो राजस्थान में मतलब काफी जगह बोई जाती है, सबसे ज्यादा साउथ राजस्थान है। लेकिन साउथ राजस्थान की एक और विशेषता है, देखो खरीफ में सबसे ज्यादा होता है, सबको पता है, लेकिन दक्षिणी राजस्थान में जिसमें बांसवाड़ा सबसे ज्यादा, बांसवाड़ा सबसे ज्यादा रब्बी में मक्का बोता है। ऐसे मतलब रब्बी में मक्का सबसे ज्यादा कौन बोता है, तो बांसवाड़ा, फिर डूंगरपुर, उदयपुर, चित्तौड़। साउथ राजस्थान न केवल खरीफ में बोता है, खरीफ में तो खैर पूरा इंडिया ही बोता है, लेकिन यहां पर साउथ राजस्थान में रबी में बोई जाती है। और बिहार में भी लोग रबी में मक्का को उगाते हैं। मक्का तीनों ऋतुओं में होने वाली होती है। मक्का को आप किसी भी ऋतु में उगा सकते हैं, खरीफ में उगा लो, खरीफ में बोलो, रबी में बोलो, जायद में बोलो, सारे बोलो, जय बाबा के। तो ये यहां तक हम लोग आज रखने वाले हैं, क्योंकि अगली क्लास का टाइम हो गया है। आई थिंक अगली वाली वीड की चलती है दो बजे, तो वीड साइंस के साथ सिर्फ दो मिनट में आपके साथ आ रहा हूं वापस। कल हमारा टॉपिक रहेगा ये, यहां शुरू करेंगे मक्का का वर्गीकरण से। मुझे लग रहा है सारे लाइन एक वन लाइनर क्वेश्चन है बेटा, वन लाइनर क्वेश्चन है सारे के सारे, हर हर पॉइंट ही क्वेश्चन है। कितना सीखने की आपकी कैपेसिटी है, जिंदगी में कितना अच्छा आप करना चाहते हैं, कितने जुनूनी है, उसी पर सफलता टिकी हुई है। मैटर दुनिया का सबसे खतरनाक है, मैटर दुनिया का सबसे खतरनाक बेटा। अब आप ही के ऊपर डिपेंड है आप कितना जुनूनी है, कितना अच्छा करना चाहते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ दो ही मिनट में वापस आ रहा हूं, दो ही मिनट में आ रहा हूं, और इस बार मैं लेके आ रहा हूं वीड, उसके तुरंत बाद में आऊंगा हॉर्टिकल्चर लेके, ठीक है बेटा। तो वीड साइंस के साथ फिर से आ रहा हूं, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम सा।